नमस्कार, welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। हाल ही में एक बहुत ही विचित्र घटना हुई है इन kerala. isro का एक ट्रक ब्लॉक कर दिया गया और यहाँ पर डिमांड किए गए 10 लाख रुपए। यहाँ पे आप देखो ये आर्टिकल है, ISRO truck blocked in Kerala, trade union member seek gawking charge, मतलब कि देखने के पैसे चाहिए हमको। अब यहाँ पे कहोगे देखने के पैसे चाहिए, इसका क्या मतलब है? isro का ट्रक यहाँ पे ब्लॉक क्यों हुआ, ये सब अभी आपको समझाऊंगा, मगर वैसे मैं आपको ये बता देता हूँ, एक गाना था, बहुत पुराना गाना है, it happens only in India. वो गाना इस सिनेरियो में बिल्कुल फिट बैठता है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कभी नासा का, रॉसकॉस्मोस का या फिर यूरोपियन स्पेस एजेंसी के जो ट्रक्स हैं उनको कभी उनकी जनता ने ऐसे रोका होगा, ऐसे इंसिडेंट्स वहाँ पर भी हुए होंगे। ये मैं कहूँगा काफ़ी चिंताजनक बात है and we should really think कि ऐसा क्यों हुआ है। हालांकि मैं आपको ये बता दूं कि isro का ट्रक कई घंटों तक रोका गया, मगर इन दी एंड बिना 10 लाख रुपए पे किए ट्रक यहाँ पे आगे बढ़ गया। मगर इस बीच isro के लोगों को kerala के चीफ मिनिस्टर के सामने हाथ पैर जोड़ने पड़े, रिक्वेस्ट करनी पड़ी कि प्लीज़ हमारा जो ट्रक है यहाँ पे रोक के रख दिया लोगों ने, इसको जाने दो। तब जाकर ये जो सिचुएशन है नॉर्मलाइज हुई। Now discuss करते हैं यहाँ पे हुआ क्या है, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि isro की जो सेमीकंडक्टर लेबोरेटरी है, जी हाँ, isro की भी एक बहुत ही बड़ी सेमीकंडक्टर लेबोरेटरी है, ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, बेंगलुरु, मोहाली, चेन्नई या फिर दिल्ली। कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ सबसे पहले जो यहाँ पर बेसिक्स है आपको जानने होंगे, isro का जो हेडक्वार्टर है ये तो आपको मिलेगा बेंगलुरु में, ये ऑफ कोर्स इन कर्नाटका है। मगर isro का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है vikram sarabhai space centre, ये आपको मिलेगा इन kerala. kerala में भी कहाँ पर? तिरुवनंतपुरम में। एक बार मैप पे आपको दिखा देता हूँ मैं ये। सो, यहाँ पे आप देख पाओगे ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे आपको दिखेगा vikram sarabhai space centre in Thiruvananthapuram. यहाँ पर आप देख पाओगे it is quite beautiful indeed. Now यहाँ पर काफ़ी बार ना जो इक्विपमेंट बिल्ड करना होता है, मान लो कोई विंड टनल है, कोई सैटेलाइट बिल्ड करनी है, कुछ भी बिल्ड करना है, तो उसके पार्ट्स यहाँ पे लाने होते होंगे। काफ़ी बार जो इसके पार्ट्स हैं ये kerala के बाकी जगह या फिर कर्नाटका में बनते हैं, तो काफ़ी बार इनको असेंबल किया जाता है इस लोकेशन में। तो रिसेंटली भी यहाँ पर यही हुआ था कि vikram sarabhai space centre में कुछ पार्ट्स पहुँचाए जा रहे थे थ्रू रोड, और जो ये पार्ट्स हैं जो यहाँ पर vikram sarabhai space centre में पहुँचाने थे, ये एक हैवी ड्यूटी ट्रक कैरी कर रहा था। ये यहाँ पर पार्ट्स थे ट्राइसोनिक विंड टनल के। ट्राइसोनिक विंड टनल आपको पता होगा isro आज के समय बिल्ड कर रहा है, कुछ ऐसा ये दिखेगा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है isro का। नाउ जब ये ट्रक जा रहा था रास्ते में उसको रोक दिया गया। कुछ यहाँ पर वर्कर्स ने ये कहा कि हमको 10 लाख रुपए दो तभी जो ये ट्रक है इसको हम आगे बढ़ने देंगे। और कई घंटों तक जो वर्कर्स हैं यहाँ पे ट्रक के सामने खड़े रहे और isro की जो डिलीवरी है ये टाइम पर नहीं हो पाई। नाउ यहाँ पर आप पूछोगे वेट वेट, ट्रक जा रहा है सड़क पर, अचानक से वर्कर सामने आ गए बहुत सारे, उन्होंने डिमांड किया 10 लाख। क्यों, किस बात के 10 लाख, समझाता हूँ आपको। देखो ये केस था Nokku kooli का।
Nokku kooli क्या है, बहुत ही सरल शब्दों में पहले आपको समझना होगा। आपने लाइफ में काफ़ी बार, चाहे हिंदुस्तान के किसी भी रीजन में आप रहते हो, हेड लोड वर्कर्स देखे होंगे। बहुत ही मेहनत का काम होता है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये फोटो है हेड लोड वर्कर्स की। ये क्या करते हैं, ट्रक से सामान उतारते हैं, उसके बाद जहाँ भी उसको पहुँचाना होता है वहाँ पहुँचाते हैं। तो ट्रांसपोर्टेशन में आप कह सकते हैं हेड लोड वर्कर्स का काफ़ी क्रिटिकल रोल होता है। नाउ kerala में क्या है कि बहुत लंबे समय से, कई दशकों से एक प्रैक्टिस चल रही है Nokku kooli की। इसके अंडर क्या है कि मान लो आपकी एक कंपनी है, आपकी कंपनी की एक फैक्ट्री है इन kerala। अब kerala में आपको अपनी जो कंपनी की फैक्ट्री है उसका सामान एक जगह से ट्रांसफ़र करना है किसी और जगह पे। तो आपने यहाँ पर अपना जो सामान है ये उतरवाने के लिए यहाँ पर बुलाया हेड लोड वर्कर्स को। मगर हेड लोड वर्कर्स ने ये कहा कि अरे ये तो बहुत सारी मशीनरी है, बहुत सारा यहाँ पे सामान है, हम लेंगे साठ सत्तर हज़ार रुपये। आप रेट सुन के आपने कहा नहीं नहीं ये तो बहुत महंगा है, इससे अच्छा मैं अपने दोस्तों को बुला लूंगा, हम सब मिलके ही कर लेंगे, ट्रक कोई अरेंज कर लेगा, हम सब मिलके उस पर चढ़ा देंगे, मेरे पैसे बच जाएंगे। तो यहाँ पर जो वर्कर्स है वो कहेंगे चलो ठीक है कर लो। अब आपने अपने दोस्त बुला लिए, बड़ी मेहनत से आपने सारी जो मशीनरी है ये ट्रक पे लोड कर दी। अब वर्कर्स ना ट्रक के सामने खड़े हो जाएंगे, वो यहाँ पर कहेंगे कि हमें हक बनता है कि अगर हमें काम नहीं दिया जाता तब भी वी शुड गेट पेड। और ये लोग यहाँ पर फिर कहेंगे कि जितने आप वैसे हमको पे करते उतने तो आप पे हमको करोगे ही, क्योंकि ये हमारा हक बनता है, ये हमारा इलाका है, यहाँ पर ये जो काम है ये सिर्फ हम ही संभालेंगे। तो मजबूरी में आपको यहाँ पर इन वर्कर्स को पेमेंट करनी ही होगी, इवन दो इन्होंने काम यहाँ पर कुछ भी नहीं किया। इसको कहते हैं सिर्फ देखने के पैसे, Nokku kooli। और ये वैसे kerala में आज के समय अब जाकर इलीगल बना दी गई है। सरकार इससे तंग आ चुकी है, एक टाइम पे आकर हाई कोर्ट तंग आ चुका है। मगर काफ़ी बार क्या होता है कि लोकल लेवल के जो लीडर होते हैं, एमएलए होते हैं, वो चुपचाप वर्कर्स को ये सब करने देते हैं वोट बैंक के नाम पर। तो Nokku kooli सिर्फ kerala स्पेसिफिक है और ये आप कह सकते हैं एक कम्युनिज्म का एक प्रोडक्ट है। कार्ल मार्क्स भी अगर ये सुनता पहली बार कि बिना काम किए पैसा, ये तो बड़ी एक एक्सट्रीम फॉर्म है कम्युनिज्म की, और वो भी फुल आप यहाँ पे डिमांड करोगे। और अब तो देखो क्या है, Nokku kooli ऑर्गेनाइज तरीके से होती है काफ़ी बार kerala में। कई लोग होते हैं उनका काम यही होता है कि हाईवे पे, सड़कों पे देखते रहो कि ट्रक कहाँ पे जा रहा है, कौन सा वो ट्रक है जहाँ पे माल कहीं पर पहुँचाया जा रहा है, जहाँ पर जो लोकल वर्कर्स थे, जो रजिस्टर्ड लोकल वर्कर्स थे, उनसे काम नहीं लिया गया, बस उन्होंने अपनी कोई प्राइवेट कंपनी से काम निकलवाया या फिर खुद ही अपने जो वर्कर्स हैं उससे ऑफ लोडिंग ऑन लोडिंग कराई है, तो उनसे ये लोग वसूलते हैं Nokku kooli। और रिसेंटली देखो जो रजिस्टर्ड वर्कर्स हैं ना kerala में, उन्होंने Nokku kooli करके लाखों रुपए कमाए हैं। लाखों रुपए कैसे कमाए हैं? देखो काफ़ी बार क्या होता है कि जो सामान है, जो मशीनरी ही अनलोड या फिर ऑफलोड कर सकती है, वहाँ पर भी ये लोग पहुँच जाते हैं और कहते हैं कि नहीं अब तुम मशीन से काम करवा रहे हो, मशीन ने हमारा रोज़गार छीन लिया, तो हमको वैसे पेमेंट आपको करनी होगी। तो काफ़ी बार कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स में इन लोगों से लड़ाई करने के बजाय जो वहाँ पर लोग थे, इन्वेस्टर्स थे, उन्होंने ये सोचा कि दो इनको पैसा लड़ाई वगैरह भी के लिए ख़त्म करो, वापस काम पे लगो। तो ऐसा करके देखिए Nokku kooli से कई लोगों ने लाखों रुपए कमाए हैं। ना अब आप यहाँ पर पूछोगे कि ये जो प्रैक्टिस है ये तो काफ़ी इंडस्ट्रीज़ को डरा देगी, वो तो भाग जाएंगे यहाँ से। तो ऐसा हुआ भी है, कई लोग हैं जिन्होंने अपना बिजनेस kerala से शिफ्ट कर लिया ये सब देखकर। इसीलिए रिसेंटली kerala के हाई कोर्ट ने कहा था कि सरकार प्रॉपर तरीके से Nokku kooli को नहीं रोक रही। इसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि जो यहाँ पर वर्कर्स हैं, हेडलोड वर्कर्स, उसमें से 70% जो है ये बिलोंग करते हैं cpm को। तो जो कम्युनिस्ट पार्टी है वो काफ़ी बार इनको सपोर्ट भी करती है। मगर kerala हाई कोर्ट ने यहाँ पर यह कहा है कि इसको जल्द से जल्द बंद कराओ, ये इलीगल तरीके से लोगों से पैसा वसूला यहाँ पे जाता है, जो ये गॉकिंग वेजेस हैं दे आर नॉट राइट। ना ये और जगह हो रहा था तो लोग काफ़ी बार मैं कहूँगा चुप थे, अब isro के साथ ये हो गया ना, ये इस वजह से मैं कहूँगा फाइनली पूरा देश अब देख रहा है Nokku kooli को, और ये नेशनली डिस्कस किया जा रहा है कि इसका शिकार ये लोग isro को कैसे बना सकते हैं। isro तो देखो एक ऐसा संगठन है जिसने पूरे देश को काफ़ी बार प्राउड होने का मौका दिया है, तो यहाँ पर इनके साथ भी ऐसी हरासमेंट होगी तो it is very sad. Fortunately मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि kerala में गवर्नमेंट को इतनी अवेयरनेस थी कि जब isro के लोगों ने इनको फ़ोन किया, बार बार समझाया कि देखिए जो सामान हमको ऑफलोड करना था वो इतना भारी था कि हम ह्यूमन बीइंग से उसको उतरवा ही नहीं सकते थे, उसके लिए हमको मशीनरी चाहिए थी, मशीनरी से हमने इसको ऑफलोड किया है, ऑनलोड किया है, तो हम यहाँ पे Nokku kooli किस बात के दें। तो ये बात इन्होंने kerala के सीएम को समझाई, बोला कि हमसे 10 लाख रुपीस डिमांड कर रहे हैं, तब जाके kerala के सीएम ने इंटरवेंशन करी, यहाँ पर पुलिस आई और ये जो ट्रक है इसको आगे बढ़ने दिया गया। तो it is very sad indeed. देखो दुनिया भर के और देशों में और प्रॉब्लम्स आती हैं कि आपको आइडियाज़ की कमी पड़ रही है, बजट की कमी पड़ रही है। हमारे यहाँ देखो जो हमारी स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है उसको ये सब प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ती है, और ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है। इंडिया में और पता नहीं isro को कहाँ कहाँ प्रॉब्लम झेलनी पड़ी होगी, सोच के ही डर लगता है। और काफ़ी हद तक मैं ये भी कहूँगा कि isro के लिए जो ओवरऑल रिस्पेक्ट है वो भी काफ़ी बढ़ जाती है कि हमारे देश में कैसे उन्होंने इतनी सफलता हासिल कर ली जहां पर जगह जगह इस टाइप के सिस्टम्स बने हुए हैं। खैर एनीवे, kerala को भी कहीं ना कहीं यहाँ पर देखना होगा कि इस टाइप की जो प्रैक्टिसेस हैं ये इनकी स्टेट को ज़्यादा लॉस ना कर दे। बहुत सी इंडस्ट्रीज़ है जिन्होंने रिसेंटली kerala को छोड़ा है। फॉर एग्जांपल आपने सुना होगा कि कीटेक्स ग्रुप ने इनिशियली ये कहा था कि kerala में ये 3,500 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे, मगर फिर रिसेंटली इन्होंने ये कहा है कि इनको बहुत ज़्यादा हरासमेंट फेस करनी पड़ रही है फ्रॉम ऑफिशियल्स और बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस हो रही है फ्रॉम पॉलिटिशियंस, इसलिए kerala में ये लोग इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे केसेस इन द फ्यूचर ना हो तो kerala को ओवरऑल ही देखना होगा कि इंडस्ट्रीज को किस टाइप की हरासमेंट या फिर प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है while working in kerala. Now वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे, where is ISRO semiconductor laboratory located? तो सही उत्तर यहाँ पे है option, option B, Mohali is the right answer over here. और मैं वैसे आपको यही बता दूं कि सेमीकंडक्टर की फील्ड में भी isro आज के समय बहुत ज़्यादा योगदान दे रहा है भारत को। It is truly a gem of India.
और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का जो UPSC कोर्स है इसके प्राइसेस बढ़ने वाले हैं from fifteenth of September. Comment section में जाओ, लिंक पे यहाँ पे क्लिक करो और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं ये यूनिक कॉम्बो पैकेज जिसके जरिए आप UPSC प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी प्रॉपरली कर पाएंगे। Just click on pick a plan और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं 12 महीने, 24 महीने या फिर 36 महीने का कोर्स। जो 24 महीने का कोर्स है ये यहाँ पर आपको पड़ेगा सिर्फ two thousand nine hundred ninety two rupees का, अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। तो अभी के लिए मैं कहूँगा the prices are very reasonable, it is very affordable, क्योंकि मार्केट में आप जाओगे तो तीनों की तैयारी करने के लिए आपको आराम से 1.5 लाख से ऊपर पे करने होंगे। तो अभी के लिए प्राइसेस काफ़ी कम है, 15 सितंबर के बाद बढ़ जाएंगे। So you can buy the course while it is still cheap. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.